विचारों को उदाहरण के साथ समय समय पर प्रस्तुत करते रहे हैं। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ पहुँच चुके हैं राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi की नई दिल्ली Rajghat स्थित समाधि, और आप पीछे देख सकते हैं कुछ अन्य केंद्रीय मंत्रीगण और विशिष्ट जन भी Rajghat में उपस्थित हैं। फिलहाल उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi को श्रद्धा सुमन अर्पित करने पहुँच चुके हैं Rajghat, यानी राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi की समाधि, और पुष्प अपने हाथ में लिए और Mahatma Gandhi की समाधि पर अर्पित किए, उनको नमन किया, उनको याद किया। राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi का व्यक्तित्व ही ऐसा है जिसके बारे में कुछ विशिष्ट लोग कहा करते थे कि कुछ कि ये यकीन करना मुश्किल हो जाएगा कि हाड़ मांस का सत्य और अहिंसा पर चलने वाला ऐसा व्यक्ति कभी इस धरा पर पैदा हुआ होगा। नमन करने के पश्चात राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi की समाधि पर मौजूद नमन करते हुए उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, उन्होंने नमन करने के पश्चात परिक्रमा की, एक बार फिर से नमन किया राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi को, जिनकी आज जयंती है। हम जैसे कि बता रहे थे, राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi का व्यक्तित्व सादगी से भरा हुआ था। उन्होंने भारत में उस समय व्याप्त गरीबी को देखकर जीवन पर्यंत एक लंगोट में रहने का प्रण लिया था। और एक घटना ऐसी भी आती है कि एक बच्चा उनके लिए वस्त्र लेकर पहुँचा था, तो उन्होंने उस बच्चे से कहा कि केवल एक वस्त्र।